So hello guys, कैसे हो आप से भाई होप आप लोग अच्छे होंगे Guys, आज की सुड़िम आपको बताने वालों की कैसे आप WhatsApp के deleted photos और chat को दोबारा से वापस ला सकते हो क्योंकि guys काफी टाइम ऐसा होता है कि हमारे जो WhatsApp के photos होते हैं वो गलती से हमसे delete हो जाते हैं ठीक है और guys हम काफी जादा परिसान हो जाते हैं कि कैसे हम WhatsApp के deleted photos को दोबारा से वापस लाए ठीक है इस वीडियों guys मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसको आप use करके अपने WhatsApp के deleted photos को, chats को बहुत ही आसानी से आप उसको वापस ला सकते हो, recover कर सकते हो इसके लिए guys आपको कोई भी chat backup की जरूत नहीं पड़ेगी simply guys आपको एक trick use करना होगा और guys आपका जो deleted photos है, chats हैं वो दोबारा से वापस आजाएंगे वीडियो आज का काफी ज़्यादा interesting है, काफी ज़्यादा जरूरी है तो मैं आपसे request करूँगा कि वीडियो का पूरा जरूर देखेगा और guys अगर वीडियो पसंद आए तो like, share, comment चलो को subscribe जरूर किज़ेगा comment box में आप comment करके ये जरूर बताना कि आप किस company का phone use करते हो जिससे guys मुझे ये पता चलेगा कि जो मेरे वीवर से को किस company का phone सबसे ज़्यादा use करते है जिससे उस phone से later मैं आपको ज़्यादा ज़्यादा वीडियो दे पाऊ ठीक है अब चले वीडियो को सुरूर करते है दोस्तो आप हम सबसे पहले whatsapp को open करते है दोस्तो आप यहाँ पे काफी सारे chats देख सकते हो ठीक है आप यहाँ पे देख सकते हो काफी सारे chats हुए है इसके बद गरिज़ आप यहाँ पे photos भी देख सकते हो ठीक है आप यह photos देख सकते हो काफी सारे photos है ठीक है तो एक काम हम करते हैं कि सबसे पहले इन photos को delete कर देते हैं ठीक है हम यहाँ से clear chat कर देते हैं इसका तो तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमने clear chat कर दिया है सभी chats को photos को delete कर दिया है ठीक है आप यहाँ पर देख सकते हो काफी सारे photos हमने delete कर दिया है अब हम back आते हैं और इसका भी chat clear कर देते हैं इसको भी हम delete कर देते हैं तो यहां पे इसका भी हमने clear कर दिया अब चले हम आपको इसको recover करें दोबारा से वापस ला के आपको दिखाता हूं सबसे पहले यहां पे हम file manager को open करते हैं इसके बद आपको internal storage को open करना है और यहां पर आपको WhatsApp को search करना है आपको नीचे आजाने है नीचे आपको WhatsApp का folder मिल जाएगा आपको इसको open करना है दूसरे नंबर पे आपको एक option मिलेगा database कर ठीक है आपको इसको open करना है और guys आप यहां पे देख सकते हो WhatsApp का सारा data यहाँ पे save है ठीक है लेकिन आप इसको यहाँ से वापस नहीं ला सकते ठीक है इसके लिए आपको एक trick यूज़ करना होगा Simply guys आपको WhatsApp का clear data कर देना है आपको WhatsApp पे long press करना है और यहाँ पे आपको एक option लेगा app info आपको इसको open करना है इसके बाद आपको storage uses पे click करना है और गैस आपको यहाँ से WhatsApp का clear data कर देना है आपको clear data पे click करना है और ok पे click कर देना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने WhatsApp का clear data कर दिया है अब गैस आपको फिर से WhatsApp को open करना है इसके बाद आपको agree and continue पे click करके अपने पूरारे नमबर को यहाँ पे डाल के registration करना है ठीक है जो पहले नमबर डला था जिस नमबर से आप WhatsApp चलाते थे आपको same वही नमबर यहाँ पे डालना है ठीक है तो हम नमबर डाल देते हैं इसके बाद गईज़ आपको next पे क्लिक करना है ठीक है अब आपको OK पे क्लिक कर देना है दोस्तों अब आपके नमबर पे OTP आएगा जो अटो फिल हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे OTP आ चुका है और अटो फिल हो चुका है ठीक है इसके बाद गईज़ आपको continue पे क्लिक कर देना है ठीक है और permission को allow कर देना है अब गईज़ आपको यहाँ पे backup found मिलेगा ठीक है दोस्तों आपको यहाँ से restore करना है ठीक है आपको भूल से भी skip नहीं करना है नहीं तो आपका कोई भी chat वापस नहीं आएगा ठीक है simply आपको यहाँ से restore करना है इस तरह गईज़ आपको इसको restore कर देना है इसके बाद गैस आपको next पे क्लिक करना है ठीक है और यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है अब आपको next पे क्लिक करना है ठीक है अब दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना होगा तो तोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे सारे chats दोबारा से वापस आ चुके है ठीक है आपको यहाँ पे never पे टिक करना है और इसको done कर देना है ठीक है गैस आप यहाँ पे देख सकते हो हमने इनी chats को delete किया था लेकिन आप देख सकते हो यह recover हो चुके है इस तरह गैस सकते हो सारे photos दो बारा से वापस आ चुके हैं ठीक है आपको simply इनको यहां से download करना होगा तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो हमारे सारे photos दो बारा से वापस आ चुके हैं ठीक है इस तरह आप बहुत ही आसानी से WhatsApp के deleted photos को दो बारा से वापस ला सकते हो आपको यहां से इन photos को एक बार फिर से download करना होगा आप यहां पर देख सकते हो download होता जा रहा है यह जो trick है यह working trick है इसके लिए आपको कोई भी third party application यूज नहीं करना है सिर्फ आपको WhatsApp को uninstall करके या उसका clear data करके अपने mobile number को फिर से register करना है और गैज आपके जो deleted photos है चैड्स है वो दो बारा से वापस आजाएंगे ठीक है आप यह आप देख सकते हो सारे photos वापस आचुके है गैज जूमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आईद वीडियो को like कर दो यार चैनल पे नए चैनल को subscribe कर लो क्योंकि मैं ऐसे ही नए applications related नए नए वीडियो बनाता रहता हूँ वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद